So hey guys, welcome back to my channel again. So in this video I am going to share you types of anesthesia. मैं आपको बहुत जनरल टर्म्स में Anesthesia समझाऊंगी। लाइक Anesthesia होता क्या है, ये एक ऐसी मेडिकेशन होती है जिससे कि हमारी जो बॉडी है वो सेंसेशन लॉस कर देती है। अब वो सेंसेशन लॉस पूरी बॉडी का भी हो सकता है, किसी पर्टिकुलर पोर्शन का भी हो सकता है या किसी एक स्मॉल रीजन का भी हो सकता है। तो इसी को बोलते हैं Anesthesia. तो Anesthesia बेसिकली होता है general anesthesia and regional anesthesia. Next is local anesthesia. तो तीन टाइप के Anesthesia हम यहाँ पे पढ़ेंगे, general anesthesia, regional anesthesia and local anesthesia. सबसे पहले आता है general anesthesia. General anesthesia means जब हमें Anesthesia मिल रहा है जिससे हमारी पूरी बॉडी हेड टू टो पूरा सेंसेशन लॉस हो रहा है, किसी भी पोर्शन में हमें सेंसेशन नहीं हो रहा है। ये बेसिकली फेस की अगर कोई सर्जरी होती है उस टाइम पे जनरल Anesthesia दिया जाता है और ये बेसिकली बहुत हार्ड होता है। इसके बाद जब सेंसेशन लॉस हो जाता है, लाइक सर्जरी के बाद अगर पेशेंट को नॉर्मल कंडीशन में लाना है तो it takes a lot of time. So जो मेन और, अ, सबसे जो बड़ा Anesthesia जिसको हम बोलते हैं, बोल सकते हैं मतलब, वो होता है general anesthesia. Next comes is the regional anesthesia.
जो रीजनल Anesthesia होता है वो बेसिकली थ्री types का होता है। First is spinal, second is epidural and third is peripheral nerve block. तो जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, मैंने हाईलाइट किया है, जो स्पाइनल Anesthesia है ये बेसिकली हमारी जो वेस्ट होती है, जो कमर होती है, उससे नीचे के पोर्शन को उसका सेंसेशन लॉस करने को, कमर से नीचे का, अगर हमें, अ, जनरल भाषा में बोलूँ तो कमर से नीचे का हमें, अ, जो एरिया है वो सुन्न करना है, तो उसमें हम स्पाइनल Anesthesia देते हैं। ये बेसिकली जब LSCS delivery perform होती है उस केस में दिया जाता है। Next is the epidural anesthesia. इसमें क्या होता है कि आपके, अ, जो नेक रीजन है उससे नीचे का पूरा पोर्शन का सेंसेशन लॉस हो जाता है।
Then next comes is the peripheral nerve block. इसमें क्या होता है, आपका कोई भी पोर्शन बॉडी का उसका पर्टिकुलर रीजन का उसका सेंसेशन लॉस कर दिया जाता है अगर उसमें कोई भी सर्जरी परफॉर्म होनी है। लाइक अगर आपके लेफ्ट हेड हैंड में सर्जरी होनी है परफॉर्म, तो ऐसा नहीं कि उसमें हम एपिड्यूरल Anesthesia दे देंगे, नहीं। अगर आपके लेफ्ट आर्म में प्रॉब्लम है तो सिर्फ लेफ्ट आर्म को भी, अ, सेंसेशन लॉस कराने का एक Anesthesia होता है जिसको हम पेरिफेरल नर्व ब्लॉक बोलते हैं, और वो किसके अंदर आता है, रीजनल Anesthesia के अंदर। उसके बाद बात करते हैं लास्ट Anesthesia जो कि है लोकल Anesthesia। लोकल Anesthesia होता है कि अगर आपको, आपका, आपका लेफ्ट हैंड के भी कुछ पर्टिकुलर रीजन में, लाइक एल्बो के नीचे या एल्बो के ऊपर कोई इंजरी हुई है, वो इंजरी पूरे हाथ में आपकी नहीं हुई है, सिर्फ पर्टिकुलर रीजन में हुई है, लाइक एल्बो के नीचे अगर आपको कोई इंजरी हुई है तो अगर उसमें कोई आपकी सर्जरी परफॉर्म होनी है या सूचर्स लगने हैं और वो बहुत हैवी सूचर्स हैं बॉडी के हिसाब से, अगर कोई बेबी के लगने हैं वो, अ, उसको सहन नहीं कर पाता है, तो उस केस में हम उसको देते हैं लोकल Anesthesia. उस केस में हम पेरिफेरल नर्व ब्लॉक नहीं देंगे क्योंकि पूरे हैंड में सर्जरी परफॉर्म नहीं होनी है, हमें सिर्फ पर्टिकुलर पोर्शन का सर्जरी परफॉर्म करना है या उसमें सूचरिंग करनी है या ड्रेसिंग करनी है, कुछ भी करना है, तो उसमें हम लोकल Anesthesia देते हैं।
सो, मैंने आपको बहुत ईजी लैंग्वेज में Anesthesia समझाया कि Anesthesia क्या होता है, कितने types का होता है। बेसिकली ये तीन टाइप का होता है, general anesthesia, regional anesthesia, local anesthesia. General anesthesia में मैंने आपको डायग्राम से डिपिक्ट किया है, जैसे जहाँ जहाँ पे मैंने पिंक पोर्शन किया है उस पोर्शन का हम सेंसेशन लॉस कर रहे हैं। तो फर्स्ट वाले डायग्राम में आप देख सकते हैं कि पूरी बॉडी का सेंसेशन लॉस होता है। ये एक बहुत मेजर सर्जरी अगर किसी को ट्रॉमा हुआ है या कुछ ऐसी चीज़ें हुई है या किसी और पार्ट की सर्जरी होनी है लाइक फेस की, तो उस केस में हम जनरल Anesthesia देते हैं जिसमें पूरी बॉडी का सेंसेशन लॉस हो जाता है। नेक्स्ट इज रीजनल Anesthesia. इसके अंदर तीन आते हैं, spinal, epidural and peripheral nerve block. Spinal में हमारे वेस्ट से नीचे को यानी कमर से नीचे का सेंसेशन लॉस होता है। ये यूजुअली डिलीवरी के टाइम दिया जाता है एल एस सी एस के केस में। नेक्स्ट इज एपिड्यूरल, जिसमें हमारे नेक पोर्शन से नीचे का सेंसेशन लॉस होता है। एप-, एपिफेरल नर्व ब्लॉक में क्या होता है कि सिर्फ किसी पोर्शन का, अ, जो है सेंसेशन वो लॉस कर दिया जाता है। फिर लास्ट आता है लोकल Anesthesia. इसमें पर्टिकुलर बॉडी के पर्टिकुलर पार्ट के भी पर्टिकुलर रीजन का जो है सेंसेशन लॉस कर दिया जाता है। लाइक हैंड का भी अगर एल्बो के नीचे अगर आपका कोई इंजरी हुआ है, एल्बो के ऊपर हुआ है, या आपके फुट में, अ, नी से कुछ नीचे सेंसेशन लॉस कराना है क्योंकि उसमें सूचरिंग होनी है, ड्रेसिंग होनी है और बच्चा जो है वो डर रहा है ताकि पेन ना हो, तो उस केस में हम देते हैं लोकल Anesthesia. सो गाइज, मैंने आपको बहुत ईजी टर्म्स में Anesthesia समझाया है। If you want a long video in this, like कौन से उसमें ड्रग्स यूज होते हैं और क्या उसका प्रोसीजर होता है Anesthesia का, so you can comment down below. Otherwise this knowledge is sufficient for knowing that what is Anesthesia. अगर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो उसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगी। सो, अगर आपको समझना था तो उसके लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा, अ, कन्वीनियंट होगी ये समझने में कि Anesthesia क्या होता है। जिसको बिल्कुल भी Anesthesia के बारे में ज़ीरो नॉलेज है तो उसके लिए ये वीडियो जो है वो बहुत हेल्पफुल रहेगी। So if you want a long video so you can comment down below. So अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो, तो लाइक करना and just subscribe to my channel for more such videos. I will provide you with all the stuff and all the materials regarding to Bsc nursing. So thanks for watching.